Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में आप सभी को class 11 hindi इलेक्टिव से जो आपकी जो कविता वाले सेक्शन में से सबसे पहले है कबीर जी का अरे इन दोहुन राह ना पाई नाम से जो पद है वो मैं आपको करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो इसकी आसान व्याख्या आपको करवाऊंगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और free pdf notes भी आप सभी को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। और अगर आपको कुछ भी पूछना है या कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया हुआ है। और अगर आपको हमारे free pdf notes डाउनलोड करने हो तो सबसे पहले आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करें और टेलीग्राम डाउनलोड कर लेने के बाद आपको सर्च मारना है class 11 ESP। ठीक है, ये सर्च मारोगे तो आपको वहाँ पे हमारा ग्रुप दिख जाएगा और पीडीएफ्स भी वहाँ पे जल्दी जल्दी हम अपलोड कर देंगे। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं उसके रचयिता हैं संत कबीर। ठीक है, जो काव्यांश आज मैं आप सभी को पढ़ाऊंगा उसको लिखा है संत कबीर ने। और ये जाने जाते हैं कि भाई हिंदू मुस्लिम दोनों के ऊपर कटाक्ष करते हैं। तो पहले मैं इसको स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जो भी आज आप इसकी व्याख्या अंदर पढ़ोगे वो संत कबीर के शब्द हैं, वो हमारे शब्द नहीं है, तो कोई भी ऑफेंड ना हो जो इन्होंने अंदर बताया है। ठीक है, क्योंकि हिंदुओं की भी बुराई करी है, मुस्लिम की भी करी है, तो दोनों की बुराई की गई है इसमें, पहले आपको बता दिया जा रहा है। तो इसमें लिखा है, अरे इन दोहुन राह न पाई, हिंदू अपनी करे बड़ाई, गागर छुवन ना देई, बेसिया के पायंतर सोवे यह देखो हिंदू आई, मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाई, खाला केरी बेटी ब्याहे घरी में करे सगाई, बाहर से एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़वाई, सब सखियां मिली जेवन बैठी घर घर भर करे बड़ाई, हिंदुअन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, कह कबीर सुनो भाई साधो कौन रहा है जाई। तो ये इनकी पूरी भाषा में लिखा हुआ है। ठीक है, और अब मैं आपको कुछ शब्दार्थ बता देता हूँ जो इसमें आए हैं बीच में। दोहुन का मतलब होता है दोनों, यानी कि हिंदू और मुसलमान दोनों। बढ़ाई जो शब्द आया है उसका मतलब है प्रशंसा। छवन छुवन का मतलब होता है छूना। वैश्या का मतलब होता है वैश्या या प्रोस्टिट्यूट जिसको इंग्लिश में कहते हैं। ठीक है, प्रोस्टिट्यूट वैश्या। पायंतर का मतलब होता है पैरों पर गिरना या पैरों के नीचे रहना। पीर का मतलब होता है कोई गुरु या अल्लाह का पैगंबर। औलिया का मतलब होता है कोई भक्त, कोई संत, कोई महात्मा या फकीर। खाला का मतलब होता है मौसी, जो मुस्लिम धर्म के हैं उनको पता होगा। केरी का मतलब होता है कि, सगाई का मतलब होता है रिश्ता बनाना, रिश्ता मतलब रिश्तेदारी करना। ईक का मतलब है एक, मुर्दा का मतलब है मरा हुआ कोई पशु। धोए धाए का मतलब है धोकर या साफ कर कर। जेवन का मतलब होता है जीमना या खाना या भोजन करना। तो ये सारी लाइनें थी। अब चलते हैं व्याख्या की तरफ, जो सबसे खतरनाक है। संदर्भ है इसका कि ये जो हमारा पद है कबीर का, ये हमारी पाठ्य पुस्तक antara भाग 1 में दिया गया है। इसके रचयिता कबीर हैं। ठीक है, और ये कबीर वाणी से लिया गया है, जो आप पढ़ रहे हो ना, ये कबीर वाणी एक बहुत बड़ा ग्रंथ वहां से उठाकर ये कुछ पद दिए गए हैं। तो प्रस्तुत पद में जो आज हम पद पढ़ने जा रहे हैं, कबीर जी ने हिंदुओं और मुसलमानों के धर्माचरण पर प्रहार करा है। यानी कि जो दोनों धर्म के लोग कुछ ऐसी चीजें करते हैं धर्म को लेकर जो गलत है, तो वो कुछ आडंबर, कुछ पाखंड, कुछ ऐसी चीजें जो गलत हैं दोनों धर्मों में, उसकी यहाँ पे इन्होंने आलोचना करी है। तो व्याख्या कुछ इस प्रकार से शुरू होती है कि kabirdas जी कहते हैं कि हिंदू मुसलमान अपने उचित मार्ग से भटक गए हैं। कबीर कह रहे हैं हिंदू और मुसलमान दोनों ही रास्ता भटके हुए हैं भाई, दोनों में से कोई सही नहीं। हिंदू अपने धर्म की प्रशंसा करता है, खुद को बहुत पवित्र समझता है। कहते हैं कि जो हिंदू लोग हैं वो खुद को बहुत पवित्र समझते हैं, छुआछूत में विश्वास रखते हैं और इसी कारण वो अपने पानी के बर्तन को भी किसी अन्य वर्ग के व्यक्तियों को छूने नहीं देते। यानी कि हिंदुओं में ऐसा मतलब पवित्रता का वो है कि वो खुद को बहुत ज़्यादा ऊपर मानते हैं और कि अगर कोई और जात का है तो उसको नीची जात का बताकर उसको अपना बर्तन भी नहीं छूने देते। तो ये बुराई है, सबसे पहला आडंबर है, बहुत गलत है, क्योंकि उसे यह डर लगता है कि अगर कोई अन्य वर्ग का उसका बर्तन छुएगा तो बर्तन अपवित्र हो जाएगा। तो ये हिंदुओं की बुराई है, ऐसा कबीर कहते हैं सबसे पहले। ओके, तो ये हिंदुओं के बारे में और भी आगे बताते हैं कि हिंदू सिर्फ और सिर्फ अपनी पवित्रता का दिखावा करते हैं, दूसरी ओर वो वैश्या के पैरों के नीचे सोते हैं जब इनकी पवित्रता नष्ट नहीं होती। यानी कि यही हिंदू जब गलत काम करते हैं, किसी वैश्या के पास जाते हैं, तो वहां इनकी पवित्रता कहाँ जाती है। तो कबीर ने यहाँ पे सबसे बड़ा कटाक्ष करा है हिंदू धर्म के लोगों के ऊपर। फिर उनके हिंदुत्व का ये ढोंग देखने लायक है। यानी कि फिर कबीर कहते हैं ये ढोंग ऐसा क्यों करते हैं, नीची जात ऊंची जात या पवित्र या अपवित्र। तो ये हो गई हिंदुओं की बात यहाँ पे जो कर रहे थे। अब मुसलमानों के ऊपर आते हैं कबीर, कहते हैं इस्लाम को मानने वाले भी अच्छे नहीं हैं। ये इस्लाम को मानने वाले मुसलमानों के जो आध्यात्मिक शिक्षक होते हैं, जो मौलवी वगैरह होते हैं और जो उनके भक्त होते हैं, यानी कि जो मौलवियों को फॉलो कर रहे हैं जितने भी मुस्लिम हैं, वो मांसाहार करते हैं। यानी कि वो जो पशु होते हैं बेचारे, उनको मारते काटते हैं और खाते हैं। और मुसलमान अपनी माँ की बहन की पुत्री से ही विवाह कर लेते हैं। यानी कि यहाँ पे कबीर ने फिर कटाक्ष करा है इस्लाम धर्म के ऊपर कि भाई मुसलमान लोग जो होते हैं वो खुद की अपनी माँ की सगी बहन यानी कि खाला की बेटी, मौसी की बेटी जो होती है उसी से ही शादी करते हैं और अपने घर में ही रिश्तेदारी बना लेते हैं। तो अब आप यहाँ पे ये समझिए दोनों पे कटाक्ष हो रहा है, हिंदू धर्म पे भी इक्वल कटाक्ष करा, उतना ही कटाक्ष यहाँ पे मुस्लिम जो लोग होते हैं उनके ऊपर भी यहाँ पे कबीर कर रहे हैं कि ये गलत बात है कि आप अपने घर में ही रिश्तेदारी बना रहे हो भाई।
फिर उसके बाद है, ये बाहर से जो मुस्लिम लोग होते हैं वो एक मरा हुआ पशु खरीद कर लाते हैं, उसका मांस लेकर आते हैं और उसे धोते हैं, उसे पकाते हैं और सभी लोग घर के बैठकर उसके खाते हैं, ठीक है। मान लो मुर्गा हो गया या कोई अन्य जीव हो गया जिसको ये लोग मारेंगे, काटेंगे, उसको धोकर खाएंगे। तो इसके बाद सभी एक साथ बैठकर उसका पूरा परिवार, जितने भी मुस्लिम लोग होंगे वो उसका आनंद उठाते हैं, मीट मच्छी का या जो भी वो खाते हैं। तो ये गलत है, ऐसा कबीर मानते हैं। तो दोनों को यहाँ पे इन्होंने बुरा बताया है, गलत बताया है। तो kabirdas जी ने हिंदुओं का हिंदूपन और तुर्कों का तुर्कपन, यानी कि जो हिंदू जितने अपना आप को हिंदू दिखाते हैं वो जातियों में बटे हुए हैं, वर्गों में बटे हुए हैं, ये गलत बात है। चाहे किसी भी कोई जाति का है, किसी भी आप वर्ग के हो, आप अगर हिंदू हो तो खुद को हिंदू बोलो, आप किसी के साथ छुआछूत भेदभाव जैसा मत करो। और तुर्क जो हैं, यानी कि जो मुस्लिम लोग होते हैं, उनके लिए भी यही है कि भाई वो भी ऐसे ही हैं कि अपने घर में शादियां मतलब कर रहे हैं, कुछ मीट मच्छी खा रहे हैं। तो दोनों को गलत बताया है और उनको बोला है कि ये दोनों अपनी राह भटके हुए हैं, ना हिंदू सही राह पे चल रहे हैं ना मुस्लिम। तो दोनों के ही राह में दोष है, दोनों का रास्ता गलत है। जिस रास्ते पे भी हिंदू और मुस्लिम दोनों चल रहे हैं वो दोनों रास्ता भटके हुए हैं। तो इसी के साथ यहाँ पे इनका ये जो पद था वो खत्म होता है, छोटा सा था। इन्हीं का एक दूसरा पद है जो मैं सेपरेटली एक्सप्लेन करूंगा आपको अगली वीडियो में। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फीडबैक के लिए आप कमेंट बॉक्स में जा सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।